दक्षिनपूर्व मध्य रेलवे की नई ब्राड़गेज लाइन जबलपूर गुंदिया बल्लारशा पूरी तरह से तयार हो गई है इस माँ के आखिर में इससे यात्री गारियों का आवागवन किये जाने वाला है नाकपूर से जबलपूर का सफर करने वाले यात्रियों को उपरोक्त नए मार की सुविधा मिल सकती है जबलपूर से नाकपूर तक ट्रेन से सफर करने वालों के लिए समय में बच्चत होंगी दपूम रेलवे की नई ब्राडगेज लाइन जबलपूर, कुंदिया, बल्लार शाह पूरी तरह से तयार हो गई है इसी मार के आखिर में इससे यात्री गारियों का आवागमन किया जाने वाला है हाला कि अभी तक नाकपूर मंडल के पास इस तरह की कोई अधिकरुज जानकारी नहीं पहुची है लेकिन सूत्रों की माने तो नए साल की शिरुवात में नाकपूर से जबलपूर का सफर करने वाले यात्रियों को उपरोक नए मार्क की सुविधा मिल सकती है जबलपूर से नाकपूर आने के लिए मध्य रेलवे की बड़ी लाइन से इटारसी होकर आना पड़ता है पास्तो बेयाल इस किलोमीटर की इस सफर को तै करने में आट घंटे से ज़्यादा का समय लग चाता है लेकिन अब उपरोक नई ब्राडगेस की कारण धाई घंटे तक समय की बच्चत होगी जबलपूर से गोंदिया वो गोंदिया से बलार शाह के लिए बनाई गई नई लाइन से नाकपूर आने वालों को पहले गोंदिया का सफर 250 किलोमीटर तै करना होगा यहाँ से नाकपूर आने के लिए 130 किलोमीटर का सफर तै करना होगा इस प्रकार 380 किलोमीटर का सफर 5.5-6 घंटे में पूरा किया जा सकीगा क्यामरा पोसन मोनू खान के साथ संचे मेरे NBC News नाकपूर